मध्य प्रदेश के कई जिलों में ठंडे मौसम, चना कोहरा और ओलावृष्टि के प्रकोप से गेहूं, चना, मटर एवं मसूर जैसी रबी फसलों को काफ़ी नुकसान होने की आशंका है। सरकार द्वारा करवाए गए सर्वेक्षण से पता चला है कि राज्य की चौंतीस तहसीलों में तीन हजार से ज़्यादा किसानों ने फसल को नुकसान होने की खबर दी है। कुछ इलाकों में गेहूं की 20 से फीस पच्चीस फीसद फसल क्षतिग्रस्त हुई है, जबकि चना और मसूर जैसे दलहनों को भारी नुकसान हुआ है। मटर की फसल को भी हानि पहुँचने की खबर है। अनेक खेतों में फसलें जमीन की तरह गिर गई हैं और उसमें लगे फूल तथा छोटे छोटे दाने भी झड़ गए हैं। फसल की बर्बादी को देखते हुए कई क्षेत्रों में किसानों ने उस पर ट्रैक्टर चलवा दिए। अनेक किसानों को उससे पूर्व खरीफ सीजन में भी नुकसान हुआ था। उस समय सोयाबीन तथा धान की फसल को भयंकर सूखे से क्षति हुई थी। गत 14 फरवरी को मध्य प्रदेश के राजस्व मंत्री ने कहा था कि प्राकृतिक आपदाओं से रबी फसलों को काफ़ी क्षति हुई है। जिन तहसीलों में फसल को सर्वाधिक नुकसान हुआ है उसमें बालाघाट, कटनी, नरसिंहपुर, सिवनी, डिंडोरी, मंडला, सतना, सिंगरौली, पन्ना, अनूपपुर तथा छतरपुर जिलों की तहसीलें शामिल हैं। चूँकि सर्वेक्षण की प्रक्रिया अभी जारी है, इसलिए नुकसान का दायरा आगे और बढ़ने की संभावना है। किसान वास्तविक नुकसान के आधार पर क्षतिपूर्ति की मांग कर रहे हैं। नर्मदापुर में भी फसलों को काफ़ी क्षति हुई है। वहीं चना और गेहूं की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है, लेकिन दिसंबर के अंतिम और जनवरी के आरंभिक दिनों में घना कोहरे के प्रकोप से फसलों का विकास बाधित हो गया है। इससे पहले वहां चना फसल की हालत काफ़ी अच्छी थी, लेकिन मध्य जनवरी तक आते आते उसकी दशा खराब हो गई। Bureau report, market times TV.